कि दिल्ली तेरी छाती पर लहू के वो निशान रहेंगे, या तो ये सरकार रहेगी या फिर हम किसान रहेंगे। क्या जो कील बिछाए गए वो किसानों ने बिछाया है? क्या जो बैरिकेटिंग किया गया वो किसानों ने लगाया है? गोबर जो खाता होगा ना वही किसान से परेशान होगा, जो अन्न खाता होगा वो किसान को अन्नदाता मानता है, और जो अन्नदाता का नहीं वो भारत माता का नहीं। आओ देखें इस भारत में कौन वीर बड़ा बलिदानी है, किसके धमनी में खून, किसके धमनी में पानी है। जनता जूता लेके इंतजार कर रही है गोदी मीडिया का। पत्थर पर लिखी इबारत हूँ, शीशे से कब तक तोड़ोगे, मिटने वाला मैं नाम नहीं तो मुझको कब तक रोकोगे। मैं किसान हूँ, इस देश की आन बान शान हूँ।
किसान आंदोलन में किसान की जान चली गई, उसके बाद दिल्ली नहीं आने दिया जा रहा है किसानों को, क्या कहेंगे आप लोग? मीटिंग में बैठते हैं, क्या निर्णय लिया जाएगा?
देखिए, मैं यही कहूँगा कि दिल्ली तेरी छाती पर लहू के वो निशान रहेंगे, या तो ये सरकार रहेगी या फिर हम किसान रहेंगे। बार-बार अपनी मांगों को लेकर के किसान हाथ जोड़ रहा है, विनती कर रहा है, आग्रह कर रहा है, लेकिन सत्ता और घमंड के नशे में चूर किसान विरोधी तानाशाह सरकार सुनने को तैयार नहीं है। ये दुर्भाग्य की बात है कि आज फिर से हमारा एक किसान शहीद हो गया। साढ़े सात सौ किसान पूर्व में शहीद हो गए, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दया नहीं आ रही है। इतना संवेदनहीन, इतना निर्दयी प्रधानमंत्री हिंदुस्तान के इतिहास में नहीं देखा। Narendra Modi is the most incompetent, corrupt, inefficient ruler in the 75 years of history of India. इससे बड़ा निर्दयी प्रधानमंत्री आज तक हिंदुस्तान के इतिहास में नहीं हुआ। जिस तरीके से पैलेट गन का इस्तेमाल किया जा रहा है, किसानों को अंधा करके मारने का जो ये कुचक्र रचा जा रहा है, ड्रोन से हमला किया जा रहा है। आज आप देखिए, जिस ड्रोन का इस्तेमाल गजा और हमास के युद्ध में हो रहा है, आज उसी ड्रोन का इस्तेमाल इस देश के अन्नदाता पर हो रहा है। जो अन्नदाता का नहीं वो भारत माता का नहीं।
कहीं भारत सरकार इजराइल से ही तो नहीं सीख रही है।
जी
भारत सरकार इजराइल से ही तो नहीं हमला करना सीख रही है, जिस तरह से ड्रोन पहले वहीं चले थे।
देखिए, ये सच्चाई है कि जिस तरीके से जो लोग आज इजराइल को सपोर्ट करते हैं उनकी भी विचारधारा बेंजामिन नेतन्याहू की है।
हाँ।
और जब जब देश में कमज़ोर विपक्ष होगा तब तब नरेंद्र मोदी जैसा तानाशाह पैदा होगा। इस देश को खतरा तानाशाहों से है, इस देश को खतरा अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट से है, जो सवाल से डरती हैं, जो नहीं चाहती हैं कि कोई भी इस देश में सवाल पूछे। आज आप बताइए ना, किसान को के ऊपर आरोप लगाया जा रहा है कि किसानों ने जो है वो बैरिकेटिंग लगाया है और आ, सड़क जाम किया है। आप बताइए, क्या जो कील बिछाए गए वो किसानों ने बिछाया है? क्या जो बैरिकेटिंग किया गया वो किसानों ने लगाया है?
ये तो सरकार ने लगाया है और हम सरकार से कह रहे हैं कि ये बैरिकेटिंग हटाओ। अगर आप आप अगर दो दिन के अंदर बैरिकेटिंग नहीं हटाओगे तो इस देश का जो है किसान वो बैरिकेड को उखाड़ के फेंकने का काम करेगा।
वो सुरक्षा व्यवस्था कायम करने के लिए की गई है अतुल जी।
अलोकतांत्रिक, अगर सरकारें अलोकतांत्रिक हो जाएं तो जनता को खड़ा होना पड़ेगा। और आज किसान खड़ा है जनता की आवाज़ बन के। ये चाहे हमें खालिस्तानी कह लें, चाहे हमें आतंकवादी कह लें, चाहे हमें पाकिस्तानी कह लें, इस सरकार को ये नहीं भूलना चाहिए कि अभी दो साल पहले ही इस तानाशाह सरकार को हमने घुटने टिकवाए हैं। तो हमारे हौसलों में कमी नहीं है। आप कितना भी गोला, बम बारूद, आंसू गैस के गोले बरसा लो, किसान हार कर नहीं जाएगा, किसान टकराएगा। और हम ये कहना चाहते हैं कि आओ देखें, आओ देखें इस भारत में कौन वीर बड़ा बलिदानी है, किसके धमनी में खून, किसके धमनी में पानी है। इस बार की लड़ाई एमएसपी की लड़ाई, आर पार की लड़ाई होगी। जी
फार्मर प्रोटेस्ट को रोकने के लिए बैरिकेड्स लगाए जा रहे हैं, नुकीले तार। ऐसा लग रहा है कि वो हमारे देश के किसान नहीं, चीन पाकिस्तान के फौज हैं।
नहीं, हाँ, इन्हीं का तो सांसद कह रहा है, भाजपा का ही पूर्व सांसद कह रहा है कि जिस तरीके से अरुणाचल प्रदेश में चाइना 40 किलोमीटर भारत की सरहद में आगे गांव बना लिया है, लगातार चाइना जो है कब्जा कर रहा है, 5000 स्क्वायर किलोमीटर ज़मीन चाइना ने कब्जा कर लिया है हिंदुस्तान का, 20 से ज़्यादा सैनिकों को शहीद हो गए चाइना से लड़ाई में, फिर भी ये तानाशाह सरकार आज जो है मणिपुर में सरहद बना रही है, आज जो है वो पंजाब में सरहद बना रही है, हरियाणा में सरहद बना रही है। ये सरहदें क्यों बनाई जा रही हैं?
तो सीमा की सुरक्षा करना सरकार की ज़िम्मेदारी है।
ये सरहदें इसीलिए बनाई जा रही हैं कि पहले तो अंग्रेज थे, अब ये काले अंग्रेज हैं जो कहते हैं फूट डालो, राज करो, क्योंकि जितना हिंसा होगा, जितना आगजनी होगी, जितनी जो है उन्माद फैलेगा, उतना ही इन्हें अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने का मौका मिलेगा।
अमीर किसानों को और क्या चाहिए? मीडिया वाले कह रहे हैं, सुनिए सुनिए, मीडिया वाला कह रहे हैं अमीर किसान, अब क्या चाहिए?
जी,
अमीर किसान को एमएसपी क्यों चाहिए?
अमीर किसान कहाँ है साहब?
कह तो रहे हैं मीडिया वाले।
जिस देश में एक चौथाई जनता जो है भुखमरी से मर रही है, हंगर इंडेक्स में हिंदुस्तान जो है पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश से भी नीचे है, एक चौथाई जनता भूखे सो रही हो,
हम्म हम्म हम्म
तो पूरे देश के किसान कहाँ हैं सर?
कहाँ
केवल पंजाब हरियाणा के ही हैं, हरियाणा भी नहीं पूरा पंजाब के ही है।
पूरे देश का किसान है।
मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़।
ये गोदी मीडिया की भाषा में मत बात करिए कि पूरे देश का किसान नहीं है, मुट्ठी भर किसान है और किसानों की लड़ाई नहीं है।
नहीं, ये ये लोग कह रही है।
किसान किसान ही है, किसान किसान ही है और हम दिखा देंगे जब हमें दिखाना होगा। हम नहीं घुटने टिकवाए हैं, अभी तो थूक के चाटा है।
हाँ।
तीन किसान विरोधी काले कानून किसने वापस कराए?
हम्म।
तब भी यही कह रही थी ये गोदी मीडिया जो आज जो है भौंक रही है, ये दलाली में अंधे हो चुके हैं।
आप, आप गोदी मीडिया की तरह जो है बात मत करिए।
नहीं नहीं।
तो सीमा की सरहद सरहद की
ये आज दौड़ाए जा रहे हैं, आज मार खा रहे हैं। जनता जूत जा, सुनिए, जनता जूता लेके इंतजार कर रही है गोदी मीडिया का, ये
सरहद की सुरक्षा करना सरकार का काम है ना।
प्रोटेस्ट
सुधर जाएं। और मुट्ठी भर किसान नहीं है इस देश में, सत्तर प्रतिशत आबादी इस देश के किसान की है।
अतुल जी
किसान से ही लेना अलग से।
इस देश का पेट भरने का काम किसान करता है। जब कोरोना में इस देश में लोग मर रहे थे, जब मंदिर मस्जिद का दरवाजा बंद था, तो देश का किसान खड़ा था। देश के किसान ने इस देश का पेट भर के जो है देश को आज जिंदा रखा है।
अतुल जी
उस किसान के ऊपर आप आतंकियों सा सलूक करते हैं।
क्या लग
उसके सुनिए, उस किसान को आप देशद्रोही आतंकवादी कह रहे हो।
रुको रुको भाई रुको।
जो किसान जो है शहादत दे रहा है, अपने देश को बचाने का काम कर रहा है इन तानाशाहों से, इस देश की जनता कहाँ जो है बैठी है? और
जनता तो खुद ही ब्लेम कर दी किसानों को।
कोई जनता नहीं ब्लेम कर रही है। जनता तो मैडम त्रस्त है, जनता तो मार खा रही है, जनता तो जो है वो पीड़ित है।
अगर उनसे पूछो।
आज आप देखिए उत्तर प्रदेश में जो बाबा, जो तथाकथित हिंदू ब्रांड, फायर ब्रांड नेता योगी आदित्यनाथ का सिस्टम लीक है, आज तो पूरे उत्तर प्रदेश में युवा कह रहा है कि भाई नौकरी चाहिए, नौकरी मांग रहा है। आज प्रयागराज लखनऊ में जो है घेरा है पूरे उत्तर प्रदेश को युवा ने और कह रहा
पीछे जा थोड़ा। लेकिन लेकिन
अतुल जी अतुल जी
है कि कैसे पेपर लीक हुआ, क्यों पेपर लीक हो रहा है।
सुनिए सुनिए सवाल सुनिए।
हाँ,
अतुल जी कहा जा रहा है कि असली किसान जो है वो खेतों में है, ये राजनीति कर रहे हैं सड़कों पर।
किसान ट्रैक्टर भी चलाएगा, खेती भी करेगा और इस तानाशाह सरकार से भी लड़ेगा। ये आप कहना बंद करिए गोदी मीडिया की भाषा कि किसान मुट्ठी भर है और किसान कमज़ोर है। किसान कभी कमज़ोर नहीं था। कालांतर में भी अंग्रेज़ों को इस देश से भगाने का काम किसान ने किया है और इन काले अंग्रेज़ों को भी भगाने का काम इस देश का किसान ही करेगा।
उपद्रवी भी तो घुसे हुए हैं, यही तो सवाल उठाया जा रहा है, कह रहे हैं ना।
नहीं, कहाँ उपद्रवी है? जो, जो आंसू गैस के गोले बरसा रहे हैं वो उपद्रवी नहीं है।
हम्म
ये सरकार जो लगातार जो है वो आंसू गैस के गोले बरसा रही है, ये उपद्रवी नहीं है।
हम्म।
जब सरकार उपद्रवी हो जाए तो फिर जनता क्या करेगी? आज लोकतंत्र के नाम पर लोगों का जो है आवाज़ को कुचलना, दमन करना आज तो आम बात हो गई है साहब। आज जो भी बोल रहा है
सरकार का
अतुल जी
उसको गायब करा दिया जा रहा है, उसके ऊपर मुकदमे कराए जा रहे हैं, उसको कुचला जा रहा है। कहाँ संविधान रह गया है?
अतुल जी सरकार
संविधान का गला घोट दिया गया है। इसीलिए इस देश का जो है किसान वो सड़कों पर है और आंदोलन और तीव्र होगा अगर हमारी मांगे नहीं मानी जाएंगी।
लेकिन सम्मान तो दिया ना स्वामीनाथन को, भारत रत्न मिला, चौधरी चरण सिंह को मिला।
तो हम तो कह, आप देखिए इनकी दोगली राजनीति कि एक तरफ ये चौधरी चरण सिंह को और एम एस स्वामीनाथन को भारत रत्न देते हैं और दूसरी तरफ स्वामीनाथन कमेटी की सिफारिशों को जो है वो कृषि मंत्रालय की वेबसाइट से गायब कर देते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
जो स्वामीनाथन जी ने कहा था कि सी टू फिफ्टी प्लस का फार्मूला जो उन्होंने दिया था, जिसके लिए उनको रिकॉग्नाइज करके भारत रत्न दिया गया था, उसी जो है उनके नीति को गायब कर दिया गया। अरे स्वामीनाथन जी को तो आपने दे दिया, उनकी बेटी तो कह रही है, इस सरकार के खिलाफ लगातार बयान दे रही है कि मेरे पिता के सिफारिशों को लागू करो। ये सम्मान तो वोट के लिए दिया जा रहा है। आज कितने शर्म और दुर्भाग्य की बात है कि भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान का आज किस तरीके से माखौल उड़ाया जा रहा है और वोट के लिए वो आडवाणी भाई, आडवाणी जी ने कौन सा इस देश में जो है क्रांति ला दिया? आप बताइए, रथ यात्रा निकाली, हजारों लोग मरे, हाँ, उसमें नफरत फैलाई, तो ऐसे लोगों को, ऐसे कम्युनल लोगों को आपने भारत रत्न दिया।
उनके संघर्ष से मंदिर तो बना और क्या चाहिए देश को?
और तीन, सुनिए ना, तीन भारत रत्न देने का प्रावधान है, पांच पांच भारत रत्न, भारत रत्न नहीं भूजा है, भूजा की तरह बांट रहे हो। तो आज देखिए इस देश में संस्थाओं की जो है वो अब कोई स्वायत्तता नहीं रह गई है। देश जो है आघोषित आपातकाल में चल रहा है।
क्या लग रहा है लास्ट सवाल क्या लग रहा है?
इस देश में किसान, नौजवान, युवा सभी पीड़ित हैं और सभी इस तानाशाह सरकार से खफा हैं। आप आने वाले समय में आप देखेंगे कि हम लड़ाई लड़ेंगे और
अच्छा क्या लग रहा है किसान दिल्ली पहुंच पाएंगे कि नहीं? तमाम बैरिकेडिंग किया
किसान बिल्कुल दिल्ली पहुंचेगा। किसान के हौसले चट्टान की तरह मजबूत हैं।
हाँ।
किसान ना डरने वाला है, ना डिकने वाला है, ना झुकने वाला है। मरेगा किसान, लेकिन अपना हक और अधिकार लेकर जाएगा।
फिर दिल्ली पहुंच क्यों नहीं पा रहे हैं? दिल्ली पहुंच क्यों नहीं पा रहे हैं?
आ? क्या हुआ? कोई ट्रैक्टर ट्रॉली से कोई परेशान नहीं होगा। अन्न खाते हो ना भाई, गोबर तो नहीं खाते हो ना, तो किसान के लिए परेशान नहीं हो सकते हो। नहीं, अगर गोबर जो खाता होगा ना वही किसान से परेशान होगा। जो अन्न खाता होगा वो किसान को अन्नदाता मानता है, और जो अन्नदाता का नहीं वो भारत माता का नहीं।
अन्न अन्न तो मोदी जी भी खाते हैं तो किसानों की क्यों नहीं सुन रहे हैं?
मैं अन्न, यही तो बात है कि मोदी जी जिस थाली में खा रहे हैं उसी में छेद कर रहे हैं।
सर एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन।
इसी किसान ने मोदी जी को सत्ता के सर्वोच्च शिखर पर बैठाया, लेकिन हम दुख के साथ कह रहे हैं कि अगर मोदी जी नहीं मानेंगे तो इन्हीं मोदी जी को सत्ता के शिखर से उखाड़ के फेंकने का भी काम जो है इस देश का किसान करेगा। मैं अंत में यही कहूंगा, चंद लाइनों से मैं समाप्त करूंगा कि मैं किसान हूं, मैं उस मिट्टी का वृक्ष नहीं जिसको नदियों ने सींचा है, बंजर मिट्टी में पलकर मैंने मृत्यु से जीवन खींचा है। मैं उस मिट्टी का वृक्ष नहीं जिसको नदियों ने सींचा है, बंजर मिट्टी में पलकर मैंने मृत्यु से जीवन खींचा है। पत्थर पर लिखी इबारत हूँ, पत्थर पर लिखी इबारत हूँ, शीशे से कब तक तोड़ोगे, मिटने वाला मैं नाम नहीं तो मुझको कब तक रोकोगे। मैं किसान हूँ, इस देश की आन बान शान हूँ, मैं किसान हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।